तो गाइस ऐसा है कि अगर आपको Samsung M30s के उपर detail वीडियो चाहिए तरह तरह की camera reviews, gaming review यार Gcam जो भी मतलब आपको तो मेरे को इस पोल में definitely बता देना कि भाई हमको ये वीडियो चाहिए, नहीं चाहिए तो no पर click कर देना है गाइस कैसे आप सब में हूँ और आप देख रहे हैं साइक सौमिक है कि लेडिस अपिसोड और आज मैं आपके लिए एक initial comparison लिख रहा हूँ यहाँ पर Realme XT और यहाँ पर Samsung M30s को लेकर, अहां भाई या प्राइस का बहुत जाला difference है, 2000 का फरक बढ़ जाता है क्योंकि Samsung आ रहा है 14,000 में, XT आ रहा है यहाँ पर 16,000 में, अब भाई यह सीधी बात है, आगर तुम्हारा budget अलोई नहीं करता है 14,000 से उपर जाना, फिर XT को तो भूली जाओ, फिर तो Samsung आपके लिए अच्छा option है, बड़ यार आपको लगता है कि 16,000 खर्च सकता हूँ, क्या 16,000 खर्चना चाहिए, क्या या फिर मैं Samsung के साथ जाहूँ, पैसे बचा लूँ, तो आज वही बात करने वाले हैं, आपके ल नाउस्मेंट करने जा रहा हूँ, तो वह आप जरूर से देख लेना, अगर PUBG या Free Fire के लते हो, इन दोनों गेम्स के लिए बहुत ही तगड़ा competition आ रहा है, October 1st को, तो अगर उसको मिस्स, बिल्कुल भी मत करना, और यहाँ पे सबसे बेटे design से शुरू करते हैं, दोनों फो अगरी मैं आपको glass bag दिखने को मिल जाता है, बट Samsung आपको plastic bag दिख रही है, अब plastic bag यह ज़िए कि थोड़ा तूटने का डर गम रहता है, glass में तूटने का डर जाता रहता है, plastic bag में रंग उड़ने का डर जाता रहता है, glass में वाला डर नहीं होता है, यहाँ पर आपको चू बागी आप दोनों फोंस में ग्रेडियंट देंगे हूं मिल जाएंगे amazing colors है पसंद आएगे आपको design ऐसी को बात नहीं है front side से दोनों में water drop notch है shape में तरह सा फ़रग है V and U का बागी है ऐसा कोई इतना बड़ा difference नहीं है आपको amazing लेगा even कि displays के बात करूं तो यहां पर sizes जो है वो दोनों के similar हैं आपको खासा फरक देखने को नहीं मिलेगा और यहां पर आपको जो devices दोनों है guys super AMOLED full HD display के साथ आते हैं तो यहां पर डिस्पले के मामने में दोनों फोंस में कोई शिकायत नहीं है कोई comparison नहीं है आपको दोनों यह अची लगेंगी बाकी है थोड़ा बहुत contrast वहरा में होता है वो इतना आपको फरक नहीं पड़ेगा दोनों displays कमाल की लगती है चाहे वो XT की चाहे वो M30S की तो कोई भी choose कर सकते हो बात करतें प्रसेसर की Samsung आपको देख रहा है अपना ही इनका बनाया हुआ Exynos का 9611 10nm का प्रसेसर इसके साथ जो GPU आता है वो है Mali G72 MP3 और अगर बात करें Realme की तो वो Qualcomm का प्रसेसर यूज़ कर रहे है जोगी है Snapdragon 712 और यह भी 10nm के उपर बना हुआ है Adreno 616 के साथ compare कर यहाँ पर sorry compare नहीं Compound करके आता है या इसको मैं कहूँ यार साथ दे रहा है GPU CPU का बड़ यार देखोगे न on paper जो यार वो Snapdragon 712 जो है वो थोड़ा सा बैठर है Exynos के 9611 से दोनों battery efficiency में अच्छे है दोनों पर PUBG अच्छी चल जाएगी दोनों के routine डास काफी अच्छे है बट कहीं न कहीं Snapdragon 712 जो है वो Exynos 96111 से थोड़ा सा आगे है भाई तो यहाँ पर यह चीज़ आपको consider करनी है आपको थोड़ा boot time से फरक देखने को मिल सकता है और ज़्यादा कुछ खास फरक नहीं ऐसा नहीं कि Samsung का phone होगे तो मज़ा नहीं आएगा मज़ा दोनों में आएगा बट होता है न थोड़ा सा फरक पड़ता है अब यहाँ पर GPU यहाँ पर देखो कि तो again Adreno 616 Mali के G72 से थोड़ा बेटर है तो आपको graphics में यह चीज़ आपको देखनी है बाकि यहर overall performance दोनों में अच्छी आने में लिए है जनरल डास दोनों अच्छे कमाल कर देंगे पर अगर आप देख रहे हो थोड़ा सा gaming के sense से तो यहाँ पर मगउंगा Snapdragon 712 थोड़ा सा ज़ादा बढ़िया रहेगा बाकि यहर दोनों की जो storage है वह UFS 2.1 के साथ आ रही है आपको यहाँ पर storage दोनों ही fast दे रहे हैं और dedicated SD card का support भी दे रहे हैं तो यहाँ पर भी कोई खासा अंतर देखने को नहीं मिलता है अंतर मिलेगा cameras में यहाँ पर आपको जो Samsung दे रहा है वो triple cameras दे रहा है 48 megapixel 5 megapixel और 8 megapixel का wide angle 5 megapixel डेफिनिली एक depth camera है अगर महीं बात करूँ रियन्मी की 64 megapixel का primary camera है और 7 megapixel का wide angle है 2 megapixel का macro 2 megapixel का portrait lens चलो ठीक है यार macro macro बहुत जाला use नहीं होगा बट एक functionality ज़रूर यहाँ पर एड़ हुई है तो advantage दिखने को मिल जाता है बाग की 48 megapixel का sensor का sensor है यहाँ पर camera का वो guys Samsung का थोड़ा सा यहाँ पर weak है हमारे XT के 64 megapixel के sensor का आगे ऐसा नहीं है कि megapixel बढ़ने से यहाँ पर ऐसा हुआ है नहीं 48 megapixel वाले जो sensor है वो Samsung का अपना है Sony IMX वालन नहीं है उदर अगर आप देखोगे 64 megapixel का आगे Samsung का sensor है GW1 वाला जो का भी latest है वो sensor उस वाले sensor से काफी बहतर है तो मुझे लगता कहिने का Realme XT में better photos दिखाई देंगी बाकी functionality अल्टरा वाइड दिखने को मिल जाता है पोर्टर्ण मिल जाता है बाकी यह है कि Realme में आप ultra macro shots के ले सकते हो तो एक functionality पर जाती है advantage मिल जाता है बाकी यह दोनों में ही 16 megapixel का यहाँ पर AI वाला camera दिखने को मिल जाता है front side के उपर जो कि face lock भी देगा बढ़ यहाँ पर मेरे को थोड़ा सा AI का भरोसा जादा Realme के उपर है कहिना कि selfies दोनों अच्छी खीचेंगे कैसे यहाँ पर review सामने आएंगे दोनों को comparison होंगे cameras के दोनों Android 9 के उपर चल रहे है guys Android 9 याने की latest update है बढ़ यहाँ पर फरक पड़ेगा skins का Samsung की One UI और इधर Realme की Color OS भाई मैं Color OS यूजज कर रहा हूँ मेरे को पता है बहुत अच्छा बहुत improve हो चुका है कहीं न कहीं अभी भी कुछ ना कुछ problem जरूर है बहुत सारी problem यहाँ पर देखने को कहीं न कहीं मिल जाती है अब यहाँ पर One UI है इसके अंदर इतनी कोई खासा problem नहीं है बहुत ज़्यादा smooth है Samsung के पुराने touch with से तो बहुत ज़्यादा improved है तो definitely वरको One UI थोड़ी से better लगती है बट दूनों में updates काफी ज़्यादा Samsung भी updates के मामले में अच्छा है Realme भी updates के मामले में अच्छा है तो यहाँ पर आप decide कर सकते हो अपनी preference के साब से सबसे main point के उपर आते हैं वो है यहाँ पर battery बैटरी यहाँ पर जो Samsung दे रहा है वो आपको दे रहा है 6000 mAh की बैटरी और Realme XT में आपको मिलती है 4000 mAh की बैटरी यानि की 2000 का फरक है बैटरी चैंप है Samsung M30S आप एक ऐसा smartphone डूंडरों जो बैटरी वे कभी खतम न हो जाए तो भाई Samsung M30S का कोई जवाब नहीं है मेरे साब से यह आपको सबसे बड़िया battery life देगा और वहीं बात करें यहाँ पर Realme XT की तो बैटरी तो उसकी वहीं amazing है और एक दिन अराम से चलेगी बट Samsung के आगे फीक ही बड़ जाएगी यहीं बात करें चार्जिंग स्पीड की तो चार्जिंग स्पीड यहाँ पर Realme की जादा होने वाली है 20W का चार्जिंग मिलता है Samsung 15W का दे रही है फास्ट चार्जिंग दोनों में है पर Wook 3.0 जादा फास्ट है तो 4000M जल्दी जादा चार्ज हो जाएगा बढ़ 6000M तोड़ा सा जादा लास्ट लोंग करेगा तो यहां पर आपको सोचना है आपको फास्ट चार्जिंग चाहिए जादा वाली या फिर आपको नॉर्मल फास्ट चार्जिंग चलेगी थोड़ी ज़ादा बैटरी बैकप के साथ बागी ये गलास डिफरेंस है कि रियर फिंगर्मेंट स्केन है सामसंग दे रहा है आपको टच करने वाला और यहां पर आपको डिस्प्ले के अंडर दे रहा है रियल मी एक्सटी एक नई टेक्नोलजी अब यह आपको चूस करना है आपको कौन सी पसंद है तो भाई सीदी इसी बात है अगर आपके पास पैसे की कमी है 14,000 से उपर नहीं जा सकते है सामसंग आपके लिए one of the best competition होने वाला है यहां पर Redmi Note 8 Pro के साथ तो यह बहुत अच्छा फोन है आपको बड़ी है बैटरी मिल रही है बड़ी है डिस्पे मिल रही है अच्छा बहला है यहां पर performance देखने को मिल रहा है कैमरास पर डीसेंट होंगे पर अगर आप 16,000 रुपे खर सकते हो तो Realme XT जैसा option अभी market में नहीं है आपको performance, display, build and design, battery सब कुछ decent मिल रहा है कैमरास amazing देखने को मिल जाएंगे तो भाई अगर 16,000 खर सकते हो तो XT में invest कर लो अगर नहीं कर सकते हैं तो Samsung का सोच लो Samsung इतना impress नहीं कर रहा तो Note 8 Pro का wait कर लो तो भाई इतना ही है बहुत बोलने के लिए बाकि यार आप मेरे को बता देना कि M30S के बारे में आपको और वीडियोस चाहिए तो मैं आपको यहार बना के दूँगा तब तक मिलता हूँ आप तब तक इन्जोय करो मैं मिलता हूँ आपको अगरे पिसोर में तब तक अपना उपना उपना उपने चैनल के रखी कही आलकी पालकी आपको अपना आप बाइ